जोमेट्रिक आर्ट टूटोरियल को आपको स्वागत है ये पिचर दिखा रहे हूं पहले एट सेंटिमेट्र का एक लाइन बनाएं बाद में वही एट सेंटिमेट्र का मेशरमेंट लेके कमपास से ऐसे दो सैड में मार्क कीजिए बाद में वह दोनों पॉइंट को जोड़ दीजिए पेरेस करेंगे ये सब बाद में इधर से इधर तक मेशरमेंट लेना है कमपास से ऐसे और इस लाइन के उपर मार्क करना है बाद में इधर से इधर तक का मिडल पॉइंट लेना है हमें उसके लिए मिडल पॉइंट प्रे करते हैं ऐसे रखके दो सेट में मार्क करके इधर भी रखके ऐसे मार्क करके उधर दो पॉइंट मिलता है ना दोनों को जोडते हैं तब आपको इधर एक पॉइंट मिलता है वो इंपॉर्टेंट पॉइंट है बाद में कमपास से इधर से इधर तक measurement लेके एक बड़ा सा सरकल बनाते हैं बाद में इधर से इधर तक measurement लेके सरकल के उपर एसे मार्क करते जाना चाहिए ऐसे, अगर आपको एसे मिला तो सरकल के उपर point रखे वो point यूज़ कीजिए बाद में सारे points को एसे मिलाथे जाये तब हमें एक pentagon मिलता है pentagon के अंदर design आता है अब इधर से इधर तक measurement लेके compass से सारे line के उपर एसे mark करते जाये ये mark हर line का middle point होता है बाद में इधर से इधर हमने जो लिया ना अभी मिडल पॉइंट उधर से अपोसिट वाला पॉइंट तक एसे लाइन करना है बाद में इधर से इधर तक हमें मिडल पॉइंट लेना चाहिए वही मेथेड यूज करके एसे मार्क करके मिडल पॉइंट लेते हैं इधर मिला बाद में सेंटर में कमपास रखके इधर तक मेशरमेंट लेके सारे लाइन के उपर वही डिस्टेंस का मार्क करते हैं ऐसे बाद में इधर कमपास रखके इधर तक टच होना चाहिए उतना बड़ा सरकल बनाना है फायो सेड में वही सरकल करना है बाद में सेंटर पॉइंट पे रखके भी एक सरकल करना है बाद में इधर से इधर तक आल्मोस्ट इतना ग्याप चोड़के इनर सरकल बनाना है ऐसे डबल हो गया सरकल अभी इधर इधर ये दों पॉइंट मार्क कीजिए और इस पॉइंट के साथ ऐसे मिला दीजिए सारे जगह वही करते जाना चाहिए अब बाहर का लाइन डबल कर रहे हूँ और बाहर का सरकल को भी डबल कर रहे हूँ तोड़ा जगह ता पेपर में इसलिए कर रहे हूँ बस बाद में पिन से करना इधर से इधर तट करना है बाहर का भी इधर से इधर तक कमपास में पिन डालके डार्क कर रहे हूँ सारे लाइन को एसे सारे जगह करते जाना चाहिए ये बाहर का सरकल हो गया और अंदर का सरकल भी इधर से इधर तक आता है हो गया बाद में इधर जो बचा था वो सब पूरा करते हैं इधर से इधर इधर से इधर और इधर से इधर इसी तोड़ी केरफली करते जाएं देखें इसे और इसे इधर से इधर और इधर से इधर इसे ओवर लैपिंग रहता है हो रहा है बाद में सेंटर पॉइंट के ऊपर कमपास रखके वो सरकल भी पूरा करते हैं ऐसे अब बाहर का सरकल अउड लैन को फिंसे कर रहे हूं आप इसे सकिब कर सकते हैं इसके साथ सेम डिजाइन को एड कर सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाती हूं अब ये सब पेंसे कर रहे हूँ और last में color डाल रहे हूँ आप चाहिए तो डाल सकते हैं नहीं तो और कोई design भी कर सकते हैं ये से दिखता है नहीं तो देखिए ये से भी भनाए मैंने वही design है ना बीच में देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6 rings है hexagon बनाके उसके अंदर कीती बाद में ये लाइन है ना इधर से मैंने pentagon बनाई 1, 2, 3, 4, 5 इधर से pentagon है अंदर तो same design है बीच में hexagon का है देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6 लाइन है अंदर का hexagon से और बाहर का pentagon से बनाया हुआ है